आखिल बहुत प्यार करने वालों का भी ब्रेक अप क्यों हो जाता है? आखिल जिसे हम बहुत चाहते हैं, वो भी हमसे दूर क्यों हो जाता है? आज हम कुछ ऐसे सवालों के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि इनके साइकलोजिकल प्रेस्पेक्टिव क्या है? अट्रेक्शन ही दोनों को पास लाता है, इस समय उन में एक दूसरे को जानने की बहुत जादा इच्छा होती है इसलिए दोनों आपस में गंटो गंटो बाते करते हैं, आपस में सब को सेयर करते हैं इस दोरान आकरसन इतना ज़्यादा भी हो सकता है कि किसी और काम में मनी ना लगे इस चरण में वो हमेशा साथ रहने की बाते करते हैं इस समय अट्रेक्शन ही वो फोक्स है जो रिलेशन को बचाए रखता है दोस्तो इस अट्रेक्शन की लाइफ एक से लेके गेड़ साल तक भी हो सकती है इसके बाद सुरू होता है दूसरा चरण दोस्तो ये प्यार का दूसरा चरण है यहां तक पोंचते पोंचते आकरसन खत्म होने लगता है अब घंटों घंटों तक बाते नहीं होती बाते कम होने लगती है अगर इस चरण तक आते आते दोनों एक दूसरे के परती सच्चे और इमानदार रहे हैं तो उनके बीच एक विश्वास और रस्पेक्ट की भावना का जनम होने लगता है जो बहुत श्ट्रॉंग होती है वो रिलेशन को बांदे रखती है दोस्तों पहले चरण के दोरान अगर आप एक दूसरे के परती इमानदार और सच्चे नहीं रहे हैं तो आपके बीच रस्पेक्ट की भावना का जनम नहीं होगा इसलिए आप दूसरे चरण में नहीं पोचबाओगे और आपका रिलेशन खतम हो जाएगा लेकिन जो दूसरे चरण में पोच जाते हैं उनके बीच फिलिंग पहले जैसी नहीं रहती फिजिकल एट्रेक्शन खतम होने लगता है या यूँ कहें कि बहुत कम रह जाता है या तन नहीं मन का मिलन होता है इस चरण में रेस्पेक्ट ही वो फोर्स है जो रिलेशन को बचाये रखती है इस चरण की लाइफ पहले चरण से बहुत जादे नंबी होती है इसके बाद सुरू होता है किसरा चरण जब रेस्पेक्ट बहुत जादे बढ़ जाती है तो सरद्धा का जनम होता है यहां तर पहुंचते पहुंचते सारी रिक आकरसन बिल्कुल खतम हो जाता है यहां मन से भी गहरा दो आत्माओं का मिलन होता है और इस चरण की कोई सीमा भी नहीं इस चरण में कोई relation नहीं टूड़ता दोस्तों जैसा की हमने देखा कि पहले चरण में अट्रेक्शन ही वह फोर्स है जो relation को बचाई रखता है और दूसरे चरण में रस्पेक्ट और विस्वास ही वह फोर्स है जो relation को बचाई रखता है और तीसरे दोर में सरद्धा ही वह फोर्स है जो relation को बचाई रखता है इसलिए पहले चरण के दोरान अगर आपके बीच respect और विश्वास की भावना पैदा नहीं हुई तो आपका relation दूसरे दोर में नहीं पहुच पाएगा इसलिए वो खतम हो जाएगा इसी तरह दूसरे चरण के दोरान अगर आपके बीच respect और विश्वास की भावना चादे लंबी समय तक नहीं चल पाई तो आपका relation तीसरे दोर में नहीं पहुच पाएगा दूसरे दोर में ही खतम हो जाएगा लेकिन अगर आपका relation एक बार तीसरे दोर में प्रविश्व कर गया तो आपका relation कभी नहीं टूटेगा वो है सबसे क्यारा relation तो दोस्तों आपको समझ मैं होगा कि ब्रेक अप क्यों होते हैं या फिर जो प्यार की जो depth है वो क्या है हमने कोशिश की कि आपको समझाया जासर के psychological perspective से उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक तो बिल्कुल बनता है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब की जिता कि हमारे इसी तरह के आने वाले वीडियो आपको मिल जिरे